नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Greengarden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सको। तो दोस्तों आज मैं बात करूँगी कि अलमांडा के प्लांट में ज़्यादा फ्लावरिंग लेने के लिए, ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए हमें कौन सा उसमें काम करना चाहिए, कैसी मिट्टी बनाना चाहिए और क्या करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों आज उसी के विषय में मैं बात करूँगी। तो चलिए दोस्तों, और ये वाला मेरा दूसरा सामने वाली छत का गार्डन है। तो दोस्तों थोड़ा सा मैं अपडेट दे देती हूँ। और ये इसमें देखिए डबल से फूल आ रहे हैं, पूरी दीवार पे मेरे फ्लावरिंग हो रही है। और आज मैं अपने वेजिटेबल्स की वाइन बताती हूँ कि ये मेरी गिलकी की वाइन है। और ये देखिए इसमें गिलकी लगी है, इसमें मैंने पॉलिनेशन कर दिया था। जैसे एक नर नर फूल लेके, और ये इसको मादा फूल बोलते बोलते हैं। जब जैसे जिसमें फल आता है, ये मेरी लौकी की बेल है, जैसे इसमें फूल आ रहा है और इसमें फल भी आ रहा है, तो ये मादा फूल होते हैं। जैसे मैं बताती हूँ कि ये देखिए ये, तो इसमें पॉलिनेशन, जैसे ये नर फूल है तो इसको क्या करना चाहिए, मैं थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसको लेके इसकी जो बीच की ये जो ये रहती है, ये बीच की जो पंखड़ियाँ रहती हैं, जो पराग रहता है, इसको हमें इस वाले फूल के पराग में इस प्रकार हमें कर लेना चाहिए। तो ये पॉलिनेशन हो जाता है, तो हमारी फिर ये बन जाती है, पूरा फल बन जाता, ख़राब नहीं होता है। इसी प्रकार मैंने उसको किया था, तो देखिए इतनी बड़ी हो गई। और ये मेरी लौकी की बेल है, इसमें भी आ रही है ये लौकी छोटी सी। तो चलिए दोस्तों टॉपिक पे आ जाते हैं हम। और ये सेम बलर है मेरी, ये देखिए इसमें भी फूल आ रहे हैं और ये सेम बलर लगी हुई है। और एक बेल ये है, ये बढ़ गई है। तो ये देखिए दोस्तों ये मेरा अलमांडा का प्लांट है और इसमें देखिए कितने फूल खिले हुए हैं, कितने लदे हुए हैं। इसको मैंने नीचे से रस्सी से बांध लिया है क्योंकि ये बहुत फैल गया है। और ये देखिए दोस्तों इसमें कलियां देखिए, हर एक ब्रांच में कलियां देखिए आप, ये देखिए कितनी कलियां बन रही है, ढेरों कलियां भी है और फ्लावर भी है। और प्लांट का आप साइज देखिए, प्लांट की हालत देखिए कितना बुशी हो रहा है और कितना बड़ा हो रहा है। तो दोस्तों इसकी वैरायटी, काफ़ी वैरायटी आती है, फूल भी इसमें दो तीन आते हैं। लेकिन ये वाला कलर, ये मेरे पास एक ही कलर है और पीला कलर है। पीले में भी दो आती है, एक बुश वैरायटी आती है, एक वाइन भी होती है, वो भी है मेरे पास, मैं बता देती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों ये बुश वैरायटी है और ये मैंने इसी साल ऐड किया है इसको। और ये वाइन है, ये वाइन है, ये तो मेरे पास काफ़ी दिनों से है, इसमें भी पीले फूल आते हैं। ये देखिए इसके फूल गिर गए हैं यहीं पर, ये पूरे गिरे हुए हैं।
और दोस्तों, ये प्लांट कटिंग से भी बहुत ही अच्छे से लग जाता है। इसकी एक कटिंग लेंगे, इतनी सी भी अगर आप कटिंग लोगे तो कैसी भी मिट्टी में लग जाएगा। बस थोड़ी सी हम सैंडी मिट्टी ले लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा। वैसे तो ये कैसी भी मिट्टी में, और जो हम गार्डन में मिट्टी बनाते हैं तो वो ऑलरेडी हमारी सैंडी मिट्टी रहती है, क्योंकि हर एक मिट्टी हम सैंडी बनाते हैं। तो वैसी मिट्टी में आप कैसी भी कटिंग लगाओगे तो ये देखिए मैंने भी नीचे से ये कटिंग लगाई है तो ये देखिए सक्सेस हो गई है, नई इसमें से पत्ती आ गई है। तो दोस्तों, और इसको थोड़ा सा मैं इसकी केयर के बारे में बता देती हूँ कि इसको ज़्यादा धूप चाहिए होती है, पानी भी ज़्यादा ही चाहिए रहता है कि कम पानी, डेली पानी देना पड़ता है। Fertilizer भी हम 20 से 25 दिन में अगर हम देते रहेंगे तो इसकी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी और अच्छे से सरवाइव करेगा। तो दोस्तों, मैंने इतने फूल लेने के लिए और इसको हेल्दी बनाने के लिए क्या किया, तो सबसे पहले तो मैं बताती हूँ कि आप बारिश के पहले जब इसमें फूल नहीं आ रहे होते हैं उस समय हम कटिंग कर देंगे इसकी, क्योंकि बारिश में इसकी अच्छी ग्रोथ होती है और गर्मी में भी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है। या तो गर्मी स्टार्ट होने के समय आप इसके जनवरी फरवरी में कटिंग कर सकते हैं, या तो बारिश शुरू होने के पहले कटिंग कर सकते हैं। जब देख लीजिए कि इसके अंदर कलियाँ नहीं बनी है तो आप अच्छे से इसको शेप में ला सकते हैं, क्योंकि इसकी बहुत बड़ी बड़ी वाइन हो जाती है, ये भी बहुत लंबा लंबा निकल जाती है इसकी स्टिक। तो उस समय आप इसको अच्छे से कटिंग कर दीजिए। तो ये कटिंग से क्या होगा कि ये बुश भी बनेगा और घना भी होगा और हेल्दी होगा, मतलब घना हो, होगा ज़्यादा कटिंग से। जितनी आप कटिंग करोगे उतना घना होगा कि एक एक जगह से आप कटिंग करोगे तो वहाँ से फिर आपकी दो ब्रांच निकलेगी। ये देखिए यहाँ से कटिंग करिए तो ये दो ब्रांच निकली है। ऐसे ही ऐसे ही इससे घना होता है कि हम एक ब्रांच काटेंगे तो दो होंगे। तो इस प्रकार आप इसकी कटिंग कर लीजिए। फिर उसके बाद क्या कीजिएगा कि मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कीजिएगा। आप कोई भी टूल्स ले लीजिए या कोई भी आप वो ले लीजिए। और इस प्रकार मैंने ये लिया है, वैसे मैंने इसमें कर दिया, सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए मैं ये कर रही हूँ कि ऐसे ही इस प्रकार आप पूरी चारों तरफ से क्यों गुड़ाई कर लीजिएगा। मैं इसलिए नहीं कर रही हूँ दोस्तों, मैंने इसमें सीड डाले हैं और ये यल, येलो सिलोसिया और रेड सिलोसिया के, तो ये देखिए मेरी ये सक्सेस हो गए हैं। मेरे जो सीड्स डाले हैं वो सारे ग्रो हो गए। अगर मैं गुड़ाई करूँगी तो मेरे ये पूरे बीज खराब हो जाएंगे जो पौधे निकली हुई है। तो मैं, मैंने इसमें पहले ही कर चुकी है, मैं सिर्फ बताने के लिए। तो कोई भी आप टूल्स लीजिए और अच्छे से चारों तरफ से गुड़ाई कर दीजिए। फिर उसके बाद क्या कीजिएगा कि ये देखिए गोबर खाद है, और ये पुरानी गोबर खाद होगी तो ज़्यादा अच्छा होगा, बहुत ही पुरानी गोबर खाद ले लीजिए। इसी में आप थोड़ा सा बर्मी कंपोस्ट भी मिला सकते हैं। गर्म वो गोबर खाद नहीं है तो बर्मी कंपोस्ट ले लीजिए। फिर आप क्या कीजिए कि हमारी जो मिट्टी है उसके आसपास, गमले के आसपास इस प्रकार के आप ये गोबर खाद दे सकते हैं। मैंने यही किया है दोस्तों। और आप ये ध्यान दीजिए कि जड़ के पास में आप कोई भी Fertilizer ना डालें, बस गमले के आसपास डालिएगा। और एक मेन चीज़ ये है कि अच्छी ग्रोथ के लिए आपको जो पॉट होगा, पॉट का साइज़ आप बड़ा लीजिए। पॉट का साइज़ बड़ा होगा तो इसमें ज़्यादा मिट्टी आएगी, ज़्यादा खाद आएगा, ज़्यादा पानी आएगा। तो इससे क्या होगा कि इसकी प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी। और फिर दोस्तों क्या कीजिएगा कि आठ दिन बाद, दस दिन बाद में फिर इसमें दो चार दाने कम से कम हम जैसे ये 20 इंच का 25 इंच का से भी बड़ा पॉट है तो इसमें कम से कम 10-12 दाने आप डीएपी की डाल लीजिए। डीएपी की दाने भी इसी प्रकार की आप पहले गुड़ाई कर लीजिए आसपास से और दाने को इस प्रकार फैला दीजिए और मिट्टी से आप ढक दीजिए। तो डीएपी में क्या होगा, तो डीएपी में बहुत ही अच्छे से ग्रोथ होगी हमारे प्लांट की। और जो हमारे लीव्स हैं, जो पत्तियाँ हैं, उसकी ग्रीनरी बनाएगा, हेल्दी बनाएगा। डीएपी में बहुत सारे गुण होते हैं और फूल के लिए पोटास की ज़रूरत होती है, तो पोटास हमारे गोबर खाद में मिल जाता है, या तो आप पोटास जैसे केमिकल आता है पोटास भी डाल सकते हैं, आधी चम्मच या एक चम्मच काफ़ी होगा, क्योंकि पॉट अगर बड़ा है और गमला अगर बड़ा है तो छोटी चम्मच से एक चम्मच आप डाल सकते हैं पोटास का भी। वो भी मैंने नीचे डाला है, जब मैंने अभी रिपोर्ट किया था तो रिपोर्ट के समय मैंने नीचे की तरफ में थोड़ी सी मिट्टी डाल के फिर उसमें मैंने डीएपी और पोटास थोड़ी सी डाला, फिर ऊपर मिट्टी डाली, फिर उसके बाद में मैंने ये रिपोर्ट किया। और दोस्तों fanjisaid का भी पाउडर ज़रूरी रहता है, fanjisaid का पाउडर भी आप नीचे डाल दोगे जड़ों के पास में तो फंगस नहीं लगेगी। और समय समय पे आप fanjisaid का स्प्रे ज़रूर कीजिए, कोई भी इंसेक्टिसाइड, जिससे हमारा प्लांट को बीमारी नहीं लगेगी, और बीमारी नहीं लगेगी तो प्लांट हमारा बहुत ही अच्छे से चलेगा। तो दोस्तों आप गोबर खाद अप्लाई करोगे तो इसमें ढेरों फूल आएंगे। और गोबर खाद किस समय डालना है ये भी मैं बताऊं कि जब इसमें कलियां, एक बार तो हम स्टार्टिंग में जब हमने कटिंग की उस समय आप डाल दो, सेकंड बारी में आप जब डालोगे जब इसमें कलियां बन रही होती है, छोटी छोटी सी आप दिख जाती है कि हाँ इसमें कलियां बन रही, जैसे ये जैसे ये देखिए ये इसमें कलियाँ बन रही है। तो इस समय हमको इसमें Fertilizer डालने की बहुत ही ज़रूरत होती है और गोबर खाद सबसे अच्छा Fertilizer मानती हूँ मैं। और या तो फिर आप लिक्विड सरसों खली का लिक्विड मैन्योर बना के भी डाल सकते हैं बीच बीच में। तो मैंने तो इसमें गोबर खाद ही अप्लाई करा है, वही मैं बता रही हूँ। तो आप जब कलियाँ बन रही होती है उस समय भी आप इसमें गोबर खाद ऐड कर देंगे तो उससे ये होगा कि बहुत ही अच्छे से फूल आएंगे और डीएपी के दाने से हमारा जो प्लांट है वो बहुत ही हेल्दी बनेगा। तो दोस्तों जानकारी में इतना ही, और आप भी ऐसा अप्लाई कर सकते हो, ढेरों फूल पा सकते हैं। ये देखिए कितने फूल हैं। तो दोस्तों वीडियो में इतना ही। अगर आप लोगों को मेरी जानकारी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।